Om Sai Ram welcome to Sai Samarpan channel. मैं हूं आपके साथ में विन्नी और आज मैं आपसे बात करने आई हूं। इनफैक्ट आज मैं अपना एक थॉट, अपना एक विचार है जो आप लोगों के समक्ष मैं शेयर करने आई हूँ। तो चलिए आज बात करेंगे कि हमारी जो प्रॉब्लम्स होती हैं, जो हमारे दुख होते हैं ना, वो हम सबको बताते हैं। जो हमारे पास आसपास कुछ लोग होते हैं जिनसे हम शेयर करते हैं, लेकिन हमें उनसे शेयर नहीं करना चाहिए। हमें सिर्फ बाबा को बोलना चाहिए। अगर हमारी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम है तो हमें सिर्फ और सिर्फ बाबा के आगे रखना चाहिए। कभी भी अपनी प्रॉब्लम्स को, अपनी पर्सनल चीज़ों को, अपनी पर्सनल लाइफ को कभी भी लोगों के आगे नहीं बोलना चाहिए। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि शुरुआत में ना आपसे बहुत प्यार से बात भी करेंगे, सुनेंगे भी और आपको ऐसा सुनेंगे बहुत ध्यान से, लेकिन क्या होगा ना, बाद में कुछ दिन बाद आपको ये मालूम पड़ेगा कि जिन लोगों ने आपकी बात बहुत ध्यान से सुनी थी वही लोग पीठ पीछे आपका मजाक उड़ा रहे हैं। फिर आपको उस टाइम ना बहुत ज़्यादा हर्ट होगा, जितना आपको उस बात से हर्ट नहीं होगा कि आपने उसे वो बात बताई, बल्कि उस बात से हर्ट होगा कि जब आपका मजाक बनाया जाएगा और मजाक वो अकेले में नहीं और चार लोगों के सामने बताएगा और उसमें और ज़्यादा बात बढ़ा चढ़ाकर वो आगे करेगा, आपकी चारों तरफ बातें करेगा, आपका मजाक उड़ाएगा, आपको कमज़ोर समझेगा। तो कभी भी ना अपने मन की, अपने दिल की बात ना हर किसी से शेयर नहीं करनी चाहिए, कभी भी नहीं करनी चाहिए। जो हमारी कमज़ोरी होती है ना, जो हमारे दिल की बातें होती हैं, वो हमें कभी भी किसी से शेयर नहीं करना चाहिए, चाहे वो हमारे दुख हो या कोई प्रॉब्लम हो, क्योंकि निवारण करने वाले तो हमारे साईं हैं, हमारे बाबा हैं। तो इंसान उसका निवारण नहीं कर सकते ना, आप तो जानते हो ये चीज़ें, लेकिन फिर भी अपने मन को हल्का करने के लिए हम अपनी बातों को दूसरों से शेयर कर देते हैं। लेकिन हमारे लाइफ में कुछ दो तीन ही इंसान ऐसे होते हैं जो हमारे बहुत क्लोज़ होते हैं, लाइक हमारे पेरेंट्स होते हैं या हमारी वाइफ होती है या हमारे बच्चे होते हैं। बस अपनी लाइफ में कुछ ऐसे तीन चार लोग सीमित रखो, एक लिमिट रखो कि हम इन्हीं से शेयर करेंगे और दुनिया से आप शेयर मत कीजिए, क्योंकि अगर आप दुनिया से शेयर करेंगे ना तो कल को वो आपकी कमज़ोरी को ना दुनिया के सामने लेकर आएगी और वो दुनिया आप ही का मजाक बनाएगी। और यही चीज़ अगर आप बाबा के साथ करते हैं ना, बाबा के समक्ष बैठते हैं, बाबा से बातें कहते हैं, बाबा क्या के रोते हैं, कलपते हैं, बिलखते हैं, बाबा क्या के टूट कर बिखर जाते हैं ना, तो बाबा आपकी प्रॉब्लम को समझते हैं, बाबा आपकी समस्याओं का हल, बाबा उसका निवारण करते हैं, बाबा हमेशा आपका साथ देते हैं। तो बाबा से कहिए ना। और ऐसा हमेशा होता है कि अगर उनके बच्चे पर कोई प्रॉब्लम आने वाली होती है ना, तो बाबा पहले से ही उसका निवारण ढूंढ भी लेते हैं। आप देखते हो ना कि कई बार बाबा पहले से ही दिया जलवा लेते हैं, साइंस और चरित्र पढ़वा लेते हैं, हमें संकेत दे देते हैं, हमें स्तवन मंजरी, कष्ट निवारण मंत्र, हम पहले से ही ये सब चीज़ें कर लेते हैं। और जब भी हमारे ऊपर कोई संकट आने वाला होता है ना तो वो छोटे से में ही होकर कट जाता है। तो ये सब क्या होता है? ये बाबा की मर्ज़ी होती है, क्योंकि बाबा अपने बच्चों को हमेशा बचाते हैं, उनकी रक्षा करते हैं। अगर उन पर कोई संकट आने वाला होता है ना तो उससे पहले ही बाबा पूजा करवा लेते हैं। और ऐसा हम सबके साथ होता है और कई बार हुआ है। अगर बाबा के बच्चों पर कोई भी प्रॉब्लम आने वाली होती है ना तो वो पहले से ही टाल देते हैं। आपके पास में साईं की कोई भी फ़ोटो हो, बुक में हो, या छोटी सी फ़ोटो हो, या कोई मूर्ति हो, या कहीं भी आप बाबा को रखते हो, या कहीं भी आप मंदिर में देखते हो ना, तो बाबा को समक्ष रखो और बाबा से अपनी सारी बातें कहो, बाबा की ओर देखो, बाबा को अपनी सारी मन की बातें कहो, दिल की बातें कहो ना, उनसे शेयर करो। फिर देखो कि आपकी प्रॉब्लम्स कैसे छूमंतर हो जाती हैं। बाबा से कहेंगे ना तो बाबा सोल्यूशन देंगे, डेफिनेटली देंगे, क्योंकि इस दुनिया में ना हर कोई ईमानदार नहीं है। कुछ गिने चुने लोग हैं जो ईमानदार है, जो जेन्युइन है। तो हमें नहीं पता ना कि किसकी शक्ल पर कैसा है कोई, क्योंकि आजकल दुनिया में ना दो मुखौटे लगाकर दुनिया घूमती है और हम सब पर ब्लाइंडली फेथ नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए कोई भी हमारा फ़ायदा उठाए, कोई हमारा मजाक बनाए, इससे बेहतर है कि अपनी बातों को अपने तक ही रखिए, क्योंकि जो प्रॉब्लम्स को झेलता है ना, जो प्रॉब्लम के साथ में रहता है, उसे समझ आता है कि प्रॉब्लम क्या है। सुनने वाला कभी भी आपकी प्रॉब्लम को महसूस नहीं कर सकता, क्योंकि जो तकलीफ़, जो दर्द आप महसूस करते हैं ना, वो कोई और नहीं कर पाएगा, बल्कि आपकी प्रॉब्लम को सुनने के बाद ना आपका मजाक बनाया जाएगा, आपकी कमज़ोरी का फ़ायदा उठाया जाएगा। जब सामने वाले को आपकी कमज़ोरी पता चल जाती है ना, तो वो आपको ब्लैकमेल करना शुरू कर देता है, बात बात पर आपको टोंटिंग करना शुरू करता है, आपको ताने मारना शुरू करता है। क्योंकि इस दुनिया का नियम है कि हमेशा इंसान अपने आप को ऊपर उठाता है और सामने वाले को नीचे दबाता है। तो इसलिए कभी भी अपनी कमज़ोरी को कभी भी किसी के सामने मत रखिए। अगर आपके अंदर कोई सवाल है, कोई उलझन है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई तकलीफ़ है ना, तो बाबा के सामने बैठिए, बाबा से कहिए। देखिए बाबा आपको डेफिनेटली जवाब देंगे, किसी भी पोस्ट के द्वारा, किसी संदेश के द्वारा, या आपको रिटर्न में, या किसी पंडित के द्वारा, किसी व्यक्ति के द्वारा बाबा आप तक संदेश पहुँचा देंगे। आपको बताएँगे कि आपको क्या करना है। आप बाबा से तो पूछिए, बाबा वो कर सकते हैं जो आपके सोच के परे हैं। तो बहुत सारे सॉल्यूशंस हैं जो आप तक बाबा अपना उत्तर पहुँचा सकते हैं, आपके प्रश्न का उत्तर पहुँचा सकते हैं। तो बाबा की सीमा तो अपरंपार है।
तो बाबा से पूछिए कि बाबा क्या करना है, कैसे करना है। बाबा आपको सब बताएँगे कि कैसे करना है, क्या करना है। बाबा आपको सारे सॉल्यूशंस देंगे, क्योंकि जो इंसान होता है ना, इंसान की फितरत होती है, वक्त आने पर बदल जाता है। और जो हमारे बाबा है ना, वो ब्रह्मांड नायक हैं, वो युगों युगों से हैं और आने वाले हर युग तक वो रहने वाले हैं। और इंसान आज है, कल नहीं। तो बाबा से बेस्ट आपका शुभ चिंतक, आपका सलाहकार, आपका एडवाइज़र कोई हो नहीं सकता, क्योंकि जितना अच्छा बाबा आपको रास्ता दिखा सकते हैं, आपको सॉल्यूशंस दे सकते हैं, आपकी समस्याओं का निवारण कर सकते हैं ना, तो वो सिर्फ और सिर्फ बाबा हैं। कोई आपको सलाह दे या ना दे, आपका मजाक ज़रूर बनाएगा। तो विश्वास कीजिए बाबा पर। बाबा पर विश्वास आप जितना करेंगे ना, उतना आपको रास्ते भी मिलेंगे और मंजिल भी मिलेगी। और जितना आप बाबा के क्लोज जाएँगे, बाबा से कनेक्ट होंगे ना, तो उतना ही बाबा पर आपका भरोसा होगा, उतना ही आप खुश रह पाएँगे, अपनी सारी प्रॉब्लम्स को बाबा के चरणों में छोड़ पाएँगे। आपकी लाइफ में ना कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम क्यों ना हो, कितनी भी बड़ी आफत क्यों ना हो, लेकिन हकीकत में बाबा से बड़ा कोई नहीं है। बस आप ये याद रखिए कि बाबा हैं तो सब कुछ सही हो जाएगा। ये दुनिया आपको सिर्फ और सिर्फ यूज़ करती है, आपकी कमज़ोरियों का फ़ायदा उठाएगी, आपको यूज़ करेगी, आपको तंग करेगी और आपसे काम निकलवाएगी। तो आप क्या करोगे उस समय? फिर आप और ज़्यादा परेशान हो जाओगे। तो बाबा से कहो, जितना कह सकते हो ना तो बाबा के आगे रखो। ये अपने अंदर सबसे बड़ा चेंजेस अगर आप कर लेंगे ना, तो आपको कभी भी ज़िंदगी में कोई हरा नहीं पाएगा। अपने अंदर रखिए बातों को और बाबा से कहिए, बस किसी और से मत कहिए। ये बात किसी ने बिल्कुल सच कही है कि जब तक कोई बात आपके अंदर है ना, तो वो आपकी ताकत है, लेकिन जैसे ही वो बात आपके मुंह पर आ जाती है, किसी और को आप कह देते हो ना, वो बात आपके लिए कमज़ोरी बन जाती है। तो सामने वाले की ताकत बन जाती है और आपकी कमज़ोरी। तो हमेशा आपको ये अपने अंदर चेंजेस करने हैं कि अपनी कमज़ोरी कभी भी सामने वाले की ताकत बन सकती है। तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आपकी कमज़ोरी किसी के हाथ ना लगकर वो उसकी ताकत बन जाए। तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आपको क्या करना है। आपको अपनी कमज़ोरी किसी और के हाथ में देकर उसकी ताकत बनाना है या फिर बाबा के आगे रखकर उसका निवारण, उसका हल ढूंढना है। ये आप पर डिपेंड करता है कि आपको अपनी ज़िंदगी कैसे चूज़ करनी है, अच्छी करनी है या बुरी करनी है। तो ये आप पर डिपेंड करता है। बस हमेशा खुश रहिए, क्योंकि बाबा हमेशा अपने बच्चों को खुश देखना चाहते हैं। तो जितना हो सकता है ना, अपनी ज़िंदगी में खुश रहिए, क्योंकि ये ज़िंदगी इतनी बड़ी नहीं जितनी बड़ी हम लोग सोचते हैं। ये रेत की तरह ना जो ये समय निकल रहा है ना, दिन रात का जो सफ़र हम तय कर रहे हैं, ये दिन ब दिन हमारे जो दिन हैं वो कम होते जा रहे हैं। एक एक मिनट, एक एक पल आपके हाथों से फिसल रहा है रेत की तरह। तो अपने वक्त को ना अहमियत दीजिए और अपने आप पर ध्यान दीजिए, ना कि किसी और पर। तो बाबा भी बहुत खुश रहेंगे अगर आप खुश रहेंगे तो।
और मैं आपको ये भी बोलना चाहती हूँ, जो Sai samarpan व्हाट्सएप ग्रुप है, उसकी लिंक मैं आपको कम्युनिटी बॉक्स में डाल दूँगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी। आप वहाँ से इनविटेशन लेकर आप व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हो सकते हैं और वहाँ पर अपना एक्सपीरियंस हमसे शेयर कर सकते हैं। मैं आपसे पर्सनली ले लूँगी और आपको जो ये लिंक है, ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कम्युनिटी बॉक्स में आपको मिल जाएगी। तो आप अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ में ज़रूर शेयर करिए और बाबा पर विश्वास बनाए रखिए, खुश रहिए क्योंकि बाबा आपको खुश देखना चाहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मैं लूँगी समाप्ति। ओम साई राम, जय साई राम।